आपकी लाइफ है, आप जुम्मेवार हो, कोई और जुम्मेवार नहीं है, कल को आप गरीब रहे गए, किसी को फरक नहीं पड़ेगा, मैं आपको बता देता हूँ, कल आप सफल नहीं हुए, किसी को फरक नहीं पड़ेगा, मैं आपको बता दूँ, सिर्फ और सिर्फ एक इं गए तुम्हारी किष्ट बाउस हो रही है बच्चों की फीस टाइम पे नहीं जा रही बच्चे एवरे स्कूल में पढ़ रहे हैं किसी को घंटा फरक नहीं पढ़ेगा सिर्फ तुमको फरक पढ़ेगा दोस्त अपना समय बरबाद मत करना इस समय ने अच्छे अच्छों को बरबाद कर दिया है समय है बदल जाओ खुद से बदल गए अच्छा लगेगा समय ने बदला बहुत तकलीफ हो गया है खुद से बदल गए अच्छा रहेगा समय ने बदला दोस्त बहुत तकलीफ है I hope मेरी बात आपको समझ नहीं आए I hope you are getting my point so zindagy में जो करना अभी करना तुरंच करना जबी भी खयाल आए कि कल करता हूँ मेरी बात ध्यान रखना जबी भी आपके दिमाग में खयाल आए कि कल करता हूँ समझ लो कि छिटक रही है सफलता धीरे धीरे दूर कल इस दुनिया में कभी किसी का आता नहीं है जिन्दगी आगे जानी चाहिए पीछे नहीं जिन्दगी आगे जानी चाहिए पीछे नहीं कि दोश किसी और का नहीं है अगर आप जिन्दिगी में सफल नहीं हो सके सौथ और दीशत दोश को आपका है कड़वा शब्द है गंदा शब्द है लेकिन इस्तमाल कर रहा हूं मैं आज आपके पाँ किसी का दोश नहीं है अगर आप जिन्दिगी में कामयाब नहीं हुए और आप जिन्दिगी में फेल हो गए तो सिर्फ और सिर्फ दोश इव दा क्रॉप इस नौट गूट हुई रिस्पॉंसिबल अगर फसल अच्छी नहीं होई तो कौन जमदार है किसान साथ वाले खेत में क्या लहला रही है तो फेलुप आप सब्सक्रिका है रख सेपट एक जमाया विकनाया है सब्सक्राइब आप अगर भोट गार से जीवन को देखें तो हम जब कलास 10 तमें थे तो हमारी माता जी में थे तो दो कि पढ़ाई अगर काइदे से कल लोगे ना भत तीनी साल जीवन जीवन में पढ़ना है मैंने का अच्छा हाँ बोली बस तीन साल 10th 11 12th और तीन साल अगर पढ़ लिए फिर जीवन में पढ़ना ही नहीं हमें लगता है आपको भी कहा गया होगा बस तीन साल आप आपने पढ़ लिया 97.8 परसेंट आपके माक्स आ अब पता चला कि भाईया अगर आईटी निकल जाए मेडिकल निकल जाए के जीमसी मिल जाए और फिर तो जीवन आपने फिर से दम लगा दिया आईएटी भी निकल गया अब जब आप आईटी से निकल आए तो फिर एक और बवाल हो गया आपके मुहले का लड़का आईएस हो गया पुरा खांदान को दहज में BMW मिल गई 10 करोड कैश मिल गया अब आपके पिता जी फिर आपकी तरफ पल्टे कि तुम तो वैसे भी इस परिवार के चंगेज खा तुम्हारे लिए क्या है तुमने जोरा डंडा उठाया और बाबुजी का पैर चुआ कि बाबुजी चल रहे हैं अब दिल्ली फते करके आएंगे तो फिर आईएस बन गए फिर बन गए आपको जिंदिके में कहीं भी संघर्ष खतम नहीं हो रहा है रूप बदलते जा रह के संघर्ष किया उन्होंने इस दुनिया पर राज किया जीवन की सबसे बड़ी कटनाई ही काम्याबी का सबसे बड़ा सहरा बंती है कई बार कड़ी मेहनत के बाब जूत हमें सफलता नहीं में दरसल यह हमारी परिक्षा है जहां उपर वाला हमें टटोल रहा है वो देख है कि क्या हम काम्याबी की चरम सीमा के लिए तयार है जो लोग ठक कर रुख जाते हैं वही रुख जाती है उनकी किसमत और जो मात्रे का पसीना पोच कर एक लंबी सांस लेकर आगे बढ़ते हैं उपर वाला उनके सामने पूरी स्रिट्टी जुका देता है उनका नाम इत्य हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए